VT Bulletin sponsored by Uttam Singh Academy, Rewa.
नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है और आपके साथ में आशुतोष तिवारी हाजिर है वीटी न्यूज bulletin के साथ। पहली खबर की बात करते हैं। भगवान बिरसा मुंडा की जयंती पर 15 नवंबर को भोपाल में आयोजित होने वाले जनजातीय गौरव दिवस महासम्मेलन में शामिल होने रीवा जिले से 1000 जनजातीय वर्ग के लोग बसों से रवाना हो गए हैं। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि के रूप में शामिल होंगे। Madhya Pradesh की राजधानी भोपाल में 15 नवंबर को बिरसा मुंडा की जयंती को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाया जा रहा है। इसमें पीएम नरेंद्र मोदी शिरकत करेंगे। अमर शहीद बिरसा मुंडा के जन्म जयंती पर जम्बूरी मैदान में आयोजित इस जनजातीय महासम्मेलन आयोजन में प्रदेश भर के लगभग दो लाख आदिवासियों को लाने की तैयारी है। इस कार्यक्रम में शामिल होने रीवा से भी एक हजार जनजाति के लोग बसों में रवाना हो गए हैं, जिनके खाने पीने की सभी व्यवस्थाएं शासन द्वारा की गई हैं। इस दौरान PM Modi world class Habibganj railway station का लोकार्पण कर देश को समर्पित करेंगे। साथ ही जनजातीय गौरव दिवस कार्यक्रम की योजनाओं का शुभारंभ करेंगे।
बिरसा मुंडा जयंती मनाने जा रहे हैं।
हम सब जान रहे हैं भगवान बिरसा मुंडा की जयंती को Madhya Pradesh सरकार ने जनजाति गौरव दिवस के रूप में मनाया है, जनजाति गौरव दिवस के रूप में उसे घोषित किया है। और 15 तारीख को भगवान बिरसा मुंडा जयंती के अवसर पर Madhya Pradesh की राजधानी भोपाल में एक जनजाति सम्मेलन आयोजित किया गया, जिसमें विश्व के सबसे लोकप्रिय नेता हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी का आगमन हो रहा है। उसी कार्यक्रम में भाग लेने के लिए रीवा जिले के भी हमारे जनजाति भाई बहन भोपाल के लिए रवाना हुए हैं।
लगभग कितने की संख्या में जा रहे हैं?
हमारे रीवा जिले से लगभग डेढ़ हज़ार भाई बहन हमारे जा रहे हैं।
रीवा विधानसभा क्षेत्र अंतर्गत कई ग्राम पंचायतों में विकास की नींव रखी जा रही है। नई सौगातें देकर विकास के नए आयाम गढ़े जा रहे हैं। फिर एक बार चार करोड़ के निर्माण कार्यों का भूमि पूजन किया गया है। यह भूमि पूजन नाली और सड़क निर्माण के लिए है। पिछले लंबे समय से जनता के द्वारा यह मांग की जा रही थी कि जिन पर मांगों का निराकरण करते हुए भूमि पूजन किया गया है, दो तीन महीने के अंदर इन कार्यों को पूरा कर जनता को समर्पित कर दिया जाएगा। बदहाल शिक्षा व्यवस्था आज किसी से छिपा नहीं है। वैसे तो आम धारणा है कि शिक्षा हमारा अधिकार है, लेकिन गांवों में स्कूल के जो हालात हैं बहुत कुछ सोचने पर मजबूर करते हैं। प्राचार्यों की नियुक्ति नहीं है, प्राचार्य इस पर इसके अलावा पर्याप्त टीचर नहीं है। तमाम अनियमितताओं को सुधारने के लिए समस्त अभिभावक और छात्र के द्वारा शासकीय हायर सेकेंडरी स्कूलों में प्राचार्य की नियुक्ति, स्कूल में शौचालय और स्वच्छ पानी की व्यवस्था, स्कूल में प्रयोगशाला और लाइब्रेरी की व्यवस्था, छात्रों की बैठने की व्यवस्था सहित कई मुद्दों को लेकर अनिश्चितकालीन भूख हड़ताल पर बैठे हैं। देखना होगा कि जिम्मेदारों पर इसका कुछ असर पड़ता है या नहीं। पुलिस नशे के खिलाफ लगातार कार्यवाही कर रही है, लेकिन इस बीच पुलिस को काफ़ी मुश्किलें और जोखिम भी उठानी पड़ती है। कई बार अपराधियों की धरपकड़ करते समय पुलिस को मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, तो कई बार आरोपी पुलिस को चकमा देकर फरार हो जाते हैं। लेकिन इस बार जो मामला सामने आया है वह हैरान करने वाला है। शराब तस्करी के आरोपी पुलिस के सामने शराब की खेप से लोड गाड़ी में आग लगाकर भाग गए। इसके बाद शराब सहित गाड़ी जलकर राख हो गई। तस्कर सीधी से शराब की खेप लेकर रीवा आ रहे थे। पुलिस की कार्यप्रणाली को लेकर अक्सर सवाल खड़े होते हैं कि क्या किसी घटना के घटित होने के बाद हमेशा एक फरियादी को ही एफआईआर दर्ज करवाना आवश्यक होता है? क्या मात्र सूचना पर पुलिस मौके पर जाकर किसी भी घटना के एफआईआर स्वयं दर्ज नहीं कर सकती? जी हाँ, एक चौंकाने वाला ऐसा ही मामला सामने आया है, जिसमें कुछ दिन पहले रीवा जिले के विश्वविद्यालय थाना अंतर्गत किसी इमरान खान नामक ढेकहा निवासी ट्रक चालक मालिक ट्रक मालिक के ट्रक के द्वारा चार गायों को रौंदते हुए मौत के घाट उतार दिया गया था, जिसकी सूचना चश्मदीदों ने विश्वविद्यालय थाना के टीआई जयप्रकाश पटेल को दी। लेकिन मामला प्रकाश में आने के बाद भी पुलिस इस बात पर अड़ गई कि जब तक कोई तीसरा पक्ष एफआईआर दर्ज नहीं करवाता तो पुलिस अब अपने स्वयं के संज्ञान पर गंभीर अपराध की रिपोर्ट दर्ज नहीं करेगी। हम देखते हैं कि कई बार घटनाएं घटित होती हैं और पुलिस स्वयं मौके पर जाकर सबूत इकट्ठा कर एफआईआर दर्ज करती है और कार्यवाही करती है, लेकिन जिस प्रकार से विश्वविद्यालय थाना की यह घटना प्रकाश में आई है, इससे इस पूरे मामले में पुलिस की संलिप्तता पर सवाल उठ रहे हैं। सामाजिक कार्यकर्ता शिवानंद द्विवेदी के द्वारा बताया गया है कि यह पूरा मामला मामले की जानकारी बजरंग दल के संयोजक अंबुज पांडे के द्वारा उनके संगठन के वरिष्ठ पदाधिकारियों सहित पुलिस प्रशासन को दी गई, लेकिन न तो संगठन के द्वारा संगठन के तौर पर बजरंग दल एफआईआर दर्ज करवाने के लिए आगे आया और ना ही पुलिस ने अब तक मामले में एफआईआर दर्ज किया है। हालांकि हालांकि शिवानंद द्विवेदी ने मामले की शिकायत जिला collector Rewa doctor Ilaiya Raja T से भी की है और साथ ही सोशल मीडिया Facebook पर मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री सहित सभी जिम्मेदार प्रशासनिक अधिकारियों को टैग करते हुए तत्काल एफआईआर दर्ज किए जाने और Madhya Pradesh गोवंश वध प्रतिषेध अधिनियम 2004 की धाराओं एवं मोटर व्हीकल एक्ट की धाराओं के तहत कार्यवाही करने की मांग की है।
रीवा जिले में विश्वविद्यालय थाना अंतर्गत अभी पिछले चार पाँच दिन पहले की घटना है, जिसमें एक ट्रक नंबर हाइबा था एमपी अठारह जी ए अड़तीस सत्रह। ये ट्रक जो बाद में देखा गया तो इरफान खान ऑनर का नाम, इनके पिता का नाम मोहम्मद अनवर और इनका एड्रेस बताया जा रहा है वार्ड नंबर फाइव ढेकहा नियर मस्जिद रीवा और टेम्परेरी एड्रेस इनका वार्ड नंबर फाइव ढेकहा, वही सेम एड्रेस है। इनके द्वारा चार गायों को रौंदते हुए मौके पर ही मार दिया गया। ये घटना की जानकारी जब लोगों को पता चली तो यह मुझे अंबुज पांडे बजरंग दल के सह संयोजक हैं, उनसे हमारी बात हुई, उन्होंने कॉल करके बताया। उन्होंने बताया कि उन्होंने टीआई थाना प्रभारी विश्वविद्यालय श्री जयप्रकाश जो पटेल हैं शायद, उनको ये जानकारी उन्होंने दी। तो उन्होंने कहा कि आप अपने से एफआईआर दर्ज करवाइए, लेकिन बजरंग दल के आ, मतलब इन्होंने अंबुज पांडे ने ये एफआईआर अपने से दर्ज नहीं करा। उन्होंने कहा कि आप स्वयं दर्ज करवाइए, घटना आपके पास बताई जा रही है, यहाँ पर आप देख लिए हैं, तो भाई आप अपने से एफआईआर दर्ज कीजिए। तो पुलिस ने एफआईआर इसमें दर्ज नहीं किया है और बजरंग दल के जो और उच्चाधिकारी थे उनको इन्होंने बताया अंबुज पांडे ने। तो सवाल यह उठता है कि ये बजरंग दल, विश्व हिंदू परिषद, ये आरएसएस आखिर कर क्या रहे हैं? जब इनके उच्चाधिकारियों को पता चली, इतने बड़े बड़े पद गायों की रक्षा के नाम पर, गौवंशों की रक्षा के नाम पर ये जो पद उठा करके बैठ रखे हुए हैं और ये कुछ नहीं कर रहे हैं, तो इनकी कार्य पद्धति में प्रश्न खड़ा हो जाता है। भाई आंदोलन आप करते हो, किस बात के लिए आंदोलन करते हो? चार चार गायों की वहाँ पे मौत हो गई, लेकिन आपने कुछ नहीं किया। तो सवाल अब यह भी है कि पुलिस को जब पता चल गई तो स्वसंज्ञान लेते हुए इसमें एफआईआर दर्ज करनी चाहिए। जब वहाँ पे ट्रक का जब वहाँ मौके पर मिल गया, ट्रक आप ले गए, ट्रक को आपने क्यों छोड़ दिया? ट्रक को जब आप ले गए तो उसके ऑनर को, उसके ड्राइवर को आपको ढूंढना था, तो उन्होंने ट्रक को भी छोड़ दिया, कोई एफआईआर दर्ज नहीं की और इस तरह से ये हालत है। इसमें हम जिला कलेक्टर रीवा डॉक्टर इलैया राजा टी को भी हमने संदेश भेजकर फेसबुक में भी शेयर किया था, उनको टैग किया हूँ और व्यक्तिगत उनको भेजकर उनसे हमने रिक्वेस्ट की हुई है कि इसमें Madhya Pradesh गौवंश वध प्रतिषेध अधिनियम के तहत इसमें मामला पंजीबद्ध किया जाए मोटर व्हीकल एक्ट के तहत। और जिस प्रकार से चार गायों को ट्रक ने रौंदते हुए मारा है, यह गलती नहीं कही जा सकती है। और ट्रक जो मेन स्ट्रीम लाइन मतलब रोड थी उससे हट करके उतरा हुआ था और उसके नीचे चक चक्कों के नीचे, पीछे वाले चक्कों के नीचे जिस तरह से गायें दबी हुई थी, तो इससे साफ लग रहा था कि ये जानबूझकर हत्या की गई है और जिस भी व्यक्ति ने की है इनके ऊपर सख्त से सख्त कार्यवाही की हम मांग करते हैं।
रीवा व्यवहारी शहडोल मार्ग में छुहिया घाटी के नीचे बघवार में बाणसागर की नहर में पुल बनवाया गया है। पुल में सुधार कार्य किया जाना है। इसके लिए नहर पुल में 15 नवंबर से 24 नवंबर तक आवागमन बंद रहेगा। इस अवधि में सीधी से छुहिया घाटी होकर और सतना जाने वाले वाहन और शहडोल से रीवा जाने वाले परिवर्तित मार्ग से चलेंगे। इस संबंध में सड़क विकास निगम के संभागीय प्रबंधक ने बताया कि कलेक्टर और जिला दंडाधिकारी सीधी द्वारा 15 नवंबर से 24 नवंबर तक बघवार के नहर पुल में आवागमन प्रतिबंधित करने और वाहनों के वैकल्पिक मार्ग से जाने के लिए आदेश जारी किया गया। प्रतिबंध की अवधि में शहडोल से रीवा जाने वाले हल्के चार पहिया वाहन जैसे कार, जीप और बघवार पुल के पास से पी एम जी एम सड़क से छुहिया घाटी होते हुए जिगना पहुंचेंगे। बस, ट्रक और भारी वाहन जिसमें से भरतपुर जिगना होते हुए गोविंदगढ़ पहुंचेंगे। भारी वाहन शहडोल से व्यवहारी आकर सीधी से रीवा जा सक-, सकते हैं। सीधी और सिंगरौली से आने वाले हल्के वाहन सीधे चुरहट होते हुए रीवा जा सकते हैं। व्यवहारी से बगवार के बीच चलने वाले भारी वाहन बगवार से चुरहट होते हुए सीधी से व्यवहारी जा सकते हैं। सिंगरौली से रीवा आने वाले वाहन बहरी अमिलिया हनुमना और बहरी अमिलिया चुरहट गुड़ मार्ग का उपयोग कर सकते हैं। संभागीय प्रबंधक ने आम जनता से अनुरोध करते हुए कहा है कि नहर पुल में सुधार अति आवश्यक है, इसलिए आम जन वैकल्पिक मार्गों का उपयोग कर पुल में सुधार कार्य का सहयोग करें। सीधी से अभिलाष मिश्रा की रिपोर्ट। नेशनल हाईवे सड़क है या खलिहान, आप ही देखें। Vindhya टाइम्स टीवी की मुहिम Madhya Pradesh के अंतिम छोर में बसे सिंगरौली जिले के नेशनल हाईवे उनतालीस सड़क की जगह खलिहान में तब्दील हो गई है। जिले के देवसर एरिया में पूरी सड़क में लोग खलिहान का उपयोग कर रहे हैं। अब सवाल उठता है कि सड़क चलने के लिए है या खलिहान रखने के लिए। मामला सामने आने के बाद कलेक्टर राजीव रंजन संबंधित अधिकारियों को भेजकर जांच कराकर दोषियों के खिलाफ कड़ी कार्यवाही करने का आश्वासन उन्होंने दिया है। सीधी से चलकर सिंगरौली झारखंड को जाने वाली राष्ट्रीय राजमार्ग उनतालीस की स्थिति बदहाल है। आलम यह है कि सड़क में फसलों को रखकर खलिहान के रूप में प्रयोग करते हुए अपनी फसल की गहाई कर रहे हैं। इतना सब होने के बावजूद प्रशासन किसी तरह से प्रतिबंध नहीं लगा पा रहा है। मामला सामने आने के बाद कलेक्टर सिंगरौली राजीव रंजन मीणा संबंधित अधिकारियों को निर्देशित करते हुए जांच कराकर दोषियों के खिलाफ कड़ी कार्यवाही करने का हवाला दे रहे हैं। लेकिन सवाल यह उठता है कि देवसर क्षेत्र में राष्ट्रीय राजमार्ग को लोग खलिहान तब्दील कर दिए हैं, जबकि देवसर ब्लॉक मुख्यालय और एसडीएम कार्यालय थाना सहित कई विभाग संचालित हैं, लेकिन किसी अधिकारी ने राष्ट्रीय राजमार्ग में खलिहान बनाने से रोकने की जहमत नहीं उठाई। सिंगरौली से पुष्पलेश द्विवेदी की रिपोर्ट।
ये जो जानकारी आपने प्रदाय की है वो उसकी हम जांच कराएंगे और जो सड़क है, सड़क को पूरी तरीके से जो आवागमन के लिए यूज करना चाहिए, अगर कहीं ऐसी स्थिति बनी है तो, तो हम उसे पूरी तरह परीक्षण कराते हुए और जो संबंधित जो भी दोषी होंगे उनके अगेंस्ट में हम कार्रवाई इसमें करेंगे। इसमें जो ये सीधी सिंगरौली हाईवे है, इसका जो अभी वर्तमान में पुनः टेंडर इसका हुआ है, उसमें जो संविदाकार नियुक्त है और <clears throat> उसकी जिम्मेदारी है कि वो उस रोड को मोटरेबल रखे और उसके लिए निरंतर जो भी आवश्यक कार्रवाई है उसको किए जाने हेतु संबंधित जो निविदाकार है, संविदाकार है, उसको निर्देशित भी किया गया है। और उसमें जो ऐसे स्थिति है तो मैं संबंधित विभाग के अधिकारियों को निर्देशित कर रहा हूँ कि वो वहाँ जाएंगे और जहाँ भी आवागमन में कोई परेशानी आ रही है तो उसको मार्ग को सुचारू रूप से संबंधित संचालित करने के लिए उस पर हम आगे कार्रवाई इसमें करने।
तो ये थी आज की रीवा और विंध्य से जुड़ी हुई कुछ प्रमुख खबरें। ऐसी तमाम खबरों के साथ आप बने रहे Vindhya टाइम्स के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद।